हेलो दोस्तों, आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। मेरे भाई आज की क्लास बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि जो टॉपिक मैं कवर करने जा रहा हूँ ना, ये हर साल एग्जाम में मेरे भाई पूछते ही पूछते हैं, ठीक है। तो चलो आज की जो टॉपिक है वो है अधिगम विकार यानी अधिगम अक्षमता, ठीक है। इसके प्रकार जानेंगे, ठीक है, कितने प्रकार हैं, फिर उसके बाद उन प्रकारों को डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे ताकि आपको अधिगम विकार से रिलेटेड कोई भी डाउट नहीं बचेगा, ठीक है। चलो मेरे भाई सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा ये जानते हैं ना, अधिगम विकार, अधिगम अक्षमता होता क्या है। तो देखो, जब कोई बालक मेरे भाई सीखने में, ठीक है, जब कोई बालक कोई चीज़ सीख रहा है, उसमें कोई चीज़ अगर बाधक के रूप में मेरे भाई सामने आती है तो उसे हम कहते हैं कि विकार, उसे हम कहते हैं अधिगम विकार, ठीक है। ये कोई एक प्रकार का रोग नहीं है, ठीक है, ये एक विकार है, एक एक डिसऑर्डर है, डिजीज नहीं है, ठीक है। देखो थोड़ा सा कंफ्यूज इसमें मत होइए, विकार जो है ना, इसको मेरे भाई हम लोग शिक्षण विधि द्वारा कंट्रोल कर सकते हैं, जड़ से खत्म कर सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से लैंग्वेज में, बेसिक लैंग्वेज में इसे समझते रहिए, ठीक है। चलिए अब थोड़ा सा अधिगम विकार के बारे में जानिए, ठीक है। देखिए, अधिगम अक्षमता एक बृहद प्रकार के कई आधारों पर विभेदीकृत किया गया है। उसके बाद सारे विभेदीकरण का अपना एक उद्देश्य के अनुकूल है ये, मतलब जितने भी प्रकार हैं उनका एक अपना उद्देश्य है, ठीक है। देखो जैसे मान लो डिसलेक्सिया है तो इसका मेरे भाई उद्देश्य क्या है कि जो कि जो बच्चे पढ़ने संबंधी विकार है उनको हम कहेंगे डिसलेक्सिया, ठीक है। डिस्कैलकुलिया ऐसे हो गया, डिसग्राफिया हो गया, ठीक है। इस प्रकार से भी हम सबको जानेंगे। चलो उसके बाद देखो क्या है, इसका प्रमुख विभेदीकरण ब्रिटिश कोलंबिया एवं ब्रिटेन के शिक्षा मंत्रालय द्वारा प्रकाशित पुस्तक, ठीक है, supporting student with learning disability a guide for teacher में दिया गया है, जो नीचे निम्नलिखित है। अभी हम एक एक को डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखो थोड़ा सा मैं यहाँ पे कुछ आपका डाउट क्लियर कर दूं। देखो जो अधिगम विकार है ना, अगर आपको एग्जाम में पूछ दिया जाए अधिगम विकार को दूर करने के उपाय, तो आप सबसे पहले लिखोगे शिक्षण विधि का, सही शिक्षण विधि का चुनाव, ठीक है, बच्चों में रुचि उत्पन्न करना, बच्चों की त्रुटियों को ध्यान देना और मेरे भाई उनकी समस्याओं को हल करना। इस प्रकार से ऐसे पॉइंट वाइज बना के आप लोग अधिगम विकार से संबंधित लिख सकते हैं, ठीक है। चलो अभी पहले थोड़ा-थोड़ा इनको देख लो, अभी फिर डिटेल में हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखो डिसलेक्सिया क्या होता है मेरे भाई, फर्स्ट जो ब्रिटिश कोलंबिया में बताया गया कि मेरे भाई ब्रिटिश शिक्षा मंत्रालय द्वारा कि जितने प्रकार बताए गए उसमें फर्स्ट है डिसलेक्सिया। अच्छा डिसलेक्सिया होता क्या है मेरे भाई, कौन सा विकार है, तो पढ़ पढ़ने संबंधी विकार। बालक इसमें प-, जो पढ़ता है ना मेरे भाई, उसको उसमें विकार उत्पन्न होता है। जैसे देखो यहाँ पे एम यम लिखा रहेगा ना तो बालक इसको डब्लू पढ़ लेगा, ठीक है। अगर डब्लू लिखा है तो इसे यम पढ़ लेगा। इस प्रकार से जो विकार दिखते हैं ना, कहने का अर्थ है अगर पढ़ने संबंधी विकार आ जाए तो डिसलेक्सिया, ठीक है। और इतना ही नहीं मेरे भाई, जो डिसलेक्सिया है, डिस्ग्राफिया है, डिस्कैलकुलिया, जितने भी प्रकार है ना, कुछ न कुछ पॉइंट सब में सिमिलर रह-, रहती हैं, ठीक है। तो कभी कंफ्यूज मत होइएगा आप लोग। उसके बाद देखो जो डिस्ग्राफिया है वो लेखन संबंधी विकार। देखो यहाँ पे ग्राफिया है ना, तो यहाँ पे देखो लेखन संबंधी, हम ग्राफ व्राफ बनाते हैं ना मेरे भाई, तो ग्राफ संबंधी मतलब लेखन संबंधी विकार। उसके बाद डिसकैलकुलिया, कैलकुलिया मतलब कैलकुलेशन वैलकुलेशन करते हैं ना, तो जोड़ घटाना गुणा भाग करते हैं ना, तो मेरे भाई गणितीय कौशल संबंधी विकार हो गया डिसकैलकुलिया, ठीक है। उसके बाद डिस्फेसिया यानी वाक् सम वाक् क्षमता संबंधी विकार ये होता है, ये फोर्थ पॉइंट, ठीक है मेरे भाई। उसके बाद देखो इसको मैं थोड़ा सा हाईलाइट इसलिए क्या भी बताऊंगा, ठीक है। देखो डिस्प्रैक्सिया यानी लेखन चित्रांकन संबंधी विकार, तो देखो जो डिस्प्रैक्सिया है ना ये मेरे भाई फर्स्ट कहते हैं डिसलेक्सिया, उसके बाद डिस्ग्राफिया और डिस्कैलकुलिया, सबका मिश्रित रूप है ये, ठीक है। इसको तीनों पॉइंट अगर मिला के कभी पूछे एग्जाम में तो आप डिस्ग्राफिया डिस्प्रैक्सिया को चूज करिएगा, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ मेरे भाई पांचों पॉइंट समझे होंगे। अब थोड़ा थोड़ा इनके बारे में जानो, ठीक है। जो जो इंपॉर्टेंट है उनमें थोड़ा हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। देखो इतना कोई डिटेल में यार नहीं बताता, लेकिन मेरे भाई ये बेसिक क्लास है और आप The Perfect Study पे हो तो ये मेरे भाई बेसिक क्लास के लिए तो जाना जाता है, ठीक है। चलो सबसे पहले देखो डिसलेक्सिया के बारे में जान लो, ठीक है। ये ग्रीक भाषा के दो शब्द डस और लेक्सिस से मिलकर बना, जिसका शाब्दिक अर्थ होता है मेरे भाई भाषा विकार या फिर कह सकते हैं डिफिकल्टी स्पीच, ठीक है। देखो ये जो शब्द है डिसलेक्सिया, इसकी खोज मेरे भाई अठारह सौ सतासी में जर्मन रोग विशेषज्ञ द्वारा की गई थी। वो कौन थे मेरे भाई? तो रुडोल्फ बर्लिन जी थे, जो उन्होंने शब्द के बारे में बताया था उन्नीस अठारह सौ सतासी में, ठीक है। चलो अब देखो थोड़ा सा डिसलेक्सिया के बारे में और जानो। देखो डिसलेक्सिया जो है वो भाषाई सांकेतिक कोडों की एक प्रकार का विकार है। देखो यह कोई रोग नहीं है, एक प्रकार का विकार है, डिसऑर्डर है, ठीक है। इसमें अंकों का संसाधन, वर्णमाला, अक्षरों को नहीं पहचान पाना, तो ये इस प्रकार के मेरे भाई इसके लक्षण होते हैं, ठीक है। उसके बाद ये देखो इंपॉर्टेंट है कि यह भाषा के लिखित रूप, मौखिक रूप, भाषाई दक्षता को प्रभावित करता है। यह अधिगम अक्षमता का सबसे सामान्य प्रकार है, ठीक है। हमेशा एग्जाम में डिसलेक्सिया के बारे में पूछ ही लिया जाता है, ठीक है। इसके जो लक्षण है ये इंपॉर्टेंट है, हमेशा पूछते रहते हैं, ठीक है, कि डिसलेक्सिया के लक्षण कौन है। सबसे फर्स्ट है मेरे भाई, जब बच्चा जो देख रहा है वही नहीं पढ़ रहा है तो उसका मतलब वर्णमाला अधिगम में कठिनाई हो गई। उसके बाद देखो ऐसे पॉइंट वाइज आप लोग लिख देना अगर आता है, ठीक है, थोड़ा समझ के। उसके बाद अक्षरों की ध्वनियों को सीखने में कठिनाई, एकाग्रता में कठिनाई, उसके बाद पढ़ते समय स्वर वर्णों का लोप हो जाना, ठीक है, इस प्रकार के से जो दोष हैं वो डिसलेक्सिया के अंदर मेरे भाई दिखाई देते, ठीक है। और हाँ, इन लक्षणों के आधार पर किसी बच्चे को डिसलेक्सिया घोषित भी नहीं किया जा सकता, कुछ मनोवैज्ञानिक ऐसा मानते हैं, ठीक है। उसके बाद देखो फिफ्थ पॉइंट जो है, शब्दों को उल्टा या अक्षरों का क्रम इधर उधर करके पढ़ना, जैसे मान को, जैसे मेरे भाई नाम को मान, उसके बाद चाय को साय पढ़ देना या फिर साय को चाय पढ़ना, इस प्रकार से शब्दों का क्रम वो उल्टा करके पढ़ते हैं, ठीक है। उसके बाद बर्तनी दोष से पीड़ित होना, सातवां पॉइंट है समान उच्चारण वाली ध्वनियों को ना पहचान पाना, ठीक है। जो समान उच्चारण मतलब अगर देखो यहाँ पे स है, स है, इस तरीके से वो पहचान नहीं पाते, कहने का अर्थ है डिसलेक्सिया के अंदर ये सब लक्षण आपको दिखाई देंगे, ठीक है। चलो शब्दकोश का अभाव होना, उसके बाद भाषा का अर्थपूर्ण प्रयोग का अभाव, भाषा का अर्थपूर्ण मतलब कौन सा शब्द कहाँ उपयोग करना है, उसके बाद वो देखो जब शब्दकोश का ही अभाव रहेगा तो ऑफकोर्स भाषा का अर्थपूर्ण प्रयोग वाला कर ही नहीं पाएगा, ठीक है। उसके बाद क्षीण स्मरण शक्ति, देखो अपने अंदर भी ये गुण देखना, अगर आपके अंदर भी ये गुण है तो समझो डिसलेक्सिया है, ठीक है। मैंने पहले ही बता दिया इन लक्षणों के आधार पर किसी बच्चों को पूर्णतः डिसलेक्सिया घोषित नहीं किया जा सकता, ठीक है। उसके बाद क्षीण स्मरण शक्ति यानी कोई चीज़ याद कर रहे हैं जल्दी से भूल जा रहे हैं तो वो डिसलेक्सिया के लक्षण है, ठीक है। अब देखो जो यहाँ इंपॉर्टेंट है कि डिसलेक्सिया की पहचान उपयुक्त लक्षणों से, हालांकि डिसलेक्सिया की पहचान करने में उपयोगी हैं, लेकिन इन लक्षणों के आधार पर पूर्णतः विश्वास के साथ किसी व्यक्ति को या किसी बालक को डिसलेक्सिया घोषित नहीं किया जा सकता, ठीक है। चलो सबसे पहले डिसलेक्सिया की पहचान करने के लिए मेरे भाई 1973 में अमेरिकी फिजिशियन एलेना बोर्डर ने देखो board test of reading spelling pattern नामक का एक परीक्षण प्रयोग में लाया था, ठीक है। उसके बाद भारत में इसके देखो लक्षण को पहचानने के लिए डिसलेक्सिया अर्ली स्क्रीन टेस्ट और डिसलेक्सिया स्क्रीनिंग टेस्ट का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। इतने पॉइंट आप अगर मेरे भाई अच्छे से एग्जाम में लिख भी देते हो डिसलेक्सिया के बारे में तो बिल्कुल श्योर रहो आपको पूरा पूरा नंबर मिलता है। और डिसलेक्सिया के बारे में इतना तो जानो, ठीक है। चलो डिसलेक्सिया के उपचार, ठीक है, कभी-कभी पूछता है डिसलेक्सिया को हम कैसे दूर कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने शॉर्ट टाइप में लिखा, आप पूरा अच्छे से लिख देना बना के, ठीक है। डिसलेक्सिया को हम शिक्षण विधि द्वारा बच्चों में अधिगम की रुचि अच्छे से उत्पन्न करना, उनके कहाँ से वो डिसलेक्सिया का मुख्य कारण क्या है उसको जानकर उसको दूर करना, इस प्रकार से पॉइंट वाइज बना के आप लोग लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ देखो डिसलेक्सिया पूर्ण उपचार असंभव है, लेकिन इसको उचित शिक्षण अधिगम पद्धति के द्वारा निम्न स्तर पर लाया जा सकता है, ठीक है। अब बच्चा जैसे ही मेरे भाई चाय को साय पढ़ा, आप तुरंत उसको बोलो, उसको डांटो कि बच्चे ये चाय होता है, साय नहीं होता, तो बच्चा दोबारा चाय ही पढ़ेगा, ठीक है। और इसी प्रकार से आप लोग इसको दूर कर सकते हैं शिक्षण अधिगम विधि द्वारा, ठीक है। चलो उसके बाद सेकेंड है डिस्ग्राफिया, ठीक है। देखो अधिगम क्षमता का वो प्रकार जो लेखन क्षमता को प्रभावित करता है, तो लेखन क्षमता को कौन प्रभावित करता है, तो डिसग्राफिया, ठीक है। देखो यहाँ ग्राफ है ना, तो ग्राफ हम बनाते समय लिखते हैं ना, तो समझो ये लेखन क्षमता विकार है एक प्रकार से, ठीक है। या वर्तनी संबंधी कठिनाई, देखो वर्तनी संबंधी कठिनाई तो मेरे भाई ये ऊपर भी था, तो मैं पहले ही बता दिया कुछ पॉइंट सब में कॉमन रहती है, ठीक है। उसके बाद वर्तनी संबंधी कठिनाई, ठीक है, खराब हस्तलेखन एवं अपने विचारों को लिपिबद्ध करने में कठिनाई के रूप में जाना जाता है। आपके मतलब आपके दिमाग में तो बहुत कुछ है, पर आप उनको मेरे भाई पेपर पेन के माध्यम से लिख नहीं पा रहे हो, तो वो क्या है, डिस्ग्राफिया है, ठीक है। चलो देखो डिस्ग्राफिया के कुछ लक्षण भी होते हैं, जैसे लिखते समय स्वयं से बातें करना, ठीक है। कुछ बच्चों की तो आदत होगी, आप में से बहुत बच्चे ऐसे होंगे जो लिखते समय खुद से बातें करते हैं, जो कि अच्छा भी है। तो हम ये नहीं कह सकते कि पूर्णतः जो डिस्ग्राफिया से है, अगर आप पढ़ते समय बात करते हो तो आप तो मेरे भाई किसी विकार से पीड़ित हो, ऐसा नहीं, बस ऐसा एक तो मोटी मोटा तौर पर माना जाता है, ठीक है। चलो उसके बाद देखो सेकंड पॉइंट है अशुद्ध वर्तनी एवं अनियमित रूप से आकार वाले अक्षरों को लिखना, ठीक है। इस प्रकार से इसका लक्षण हो गया। उस देखो उसके बाद थर्ड पॉइंट है मेरे भाई, पठनी होने पर भी कॉपी करने में अत्यधिक श्रम का प्रयोग, उसके बाद लेखन सामग्री का कमजोर पकड़, लेखन सामग्री कागज के बहुत नज़दीक पकड़ने पे, ये सब डिस्ग्राफिया के लक्षण हैं। अपठनीय हस्तलेखन, उसके बाद लाइनों का ऊपर नीचे लिया जाना, शब्दों के बीच अनियमित जो कि स्थान छोड़ देना, ठीक है, अपूर्ण अक्षर या शब्द लिखना, ठीक है, पू, पू, पूरी तरीके से कोई शब्द को न लिख पाना, ये डिस्ग्राफिया के कुछ लक्षण, ठीक है। अब देखो इनके उपचार के लिए जो इंपॉर्टेंट है ना, ये इनका उपचार ही है कि इनको हम दूर कैसे कर सकते हैं, ठीक है।
देखो यह चूंकि एक लेखन संबंधी विकार है तो इसे हम दूर कैसे करेंगे, तो ज़्यादा से ज़्यादा मेरे भाई लिखने पर अभ्यास कराया जाए तो इससे बच्चों की डिस्ग्राफिया को दूर किया जा सकता है, ठीक है। मैं फिर एक बार कह रहा हूँ, यह कोई बीमारी नहीं होती या कोई डिजीज़ नहीं होता, यह एक प्रकार का डिसऑर्डर होता है, एक विकार होता है, ठीक है, जिसको हम दूर भी कर सकते हैं अच्छे शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के द्वारा, ठीक है। उसके बाद डिस्कैलकुलिया, इसमें यह जानो कि बच्चे मेरे भाई गणना संबंधी इनमें विकार होता है, ठीक है। एक, एक शब्दों में कहें तो जो बच्चे मैथ में थोड़ा कम स्ट्रांग होते हैं मेरे भाई, ठीक है, तो वो क्या होते हैं, वो डिस्कैलकुलिया से पीड़ित होते हैं, ठीक है। देखो यह एक व्यापक पद है, ठीक है, जिसका प्रयोग गणितीय कौशल और क्षमता के लिए किया जाता है, ठीक है। इसके अंतर्गत अंकों संख्याओं का के अर्थ समझने की योग्यता से लेकर अंकी अंकगणितीय समस्या के संसाधन में सूत्रों एवं सिद्धांतों के प्रयोग की अयोग्यता तथा सभी प्रकार के गणितीय अक्षमता शामिल है, ठीक है। जितने भी मेरे भाई कैलकुलेशन है सब किसके अंदर आएंगे, अगर बच्चे नहीं कर पा रहे हैं तो वो डिस्कैलकुलिया के अंदर आएंगे। अगर आपकी भी मैथ वीक है तो आप भी डिस्कैलकुलिया से पीड़ित हो, ठीक है। देखो मैं फिर कह रहा हूँ ऐसा कुछ है नहीं, ये सिर्फ एक सामान्य लक्षण होते हैं, ठीक है। चलो अब डिस्कैलकुलिया के जो लक्षण है मेरे भाई वो कौन से हैं, नाम एवं चेहरे पहचानने में कठिनाई, अंकगणितीय संक्रियाओं के चिन्हों को समझने में कठिनाई, ठीक है। अगर बच्चों को ये वाला चिन्ह दिखाओ तो पहचान नहीं पाएंगे, ये दिखाओ तो, उसके बाद परसेंटेज को दिखाओ तो नहीं पहचान पाएंगे, ठीक है। इस प्रकार से वो अंक की संक्रिया के चिन्हों को पहचान नहीं पाएंगे। उसके बाद जो कि अंकगणितीय संक्रिया के अशुद्ध परिणाम मिलना, ठीक है। उसके बाद गिनने के लिए अंगुलियों का प्रयोग, ठीक है। अब भी अगर अब आप भी, भी अगर अभी भी अंगुलियों पर गिनते हो तो समझो आपके अंदर डिस्कैलकुलिया है, ठीक है। वित्तीय योजना या फिर बजट बनाने में कठिनाई, चेकबुक का के प्रयोग में कठिनाई, उसके बाद दिशा ज्ञान का अभाव या फिर अल्प समझ, इस प्रकार की ये डिस्कैलकुलिया के कुछ लक्षण है, ठीक है। उसके बाद नगद अंतरण या फिर भुगतान से देर मेरे भाई, ठीक है। उसके बाद नौवां पॉइंट है मेरे भाई, समय की अनुपयुक्त समय या फिर समय सारणी में बनाने में उनको कठिनाई का वो अनुभव करते हैं, ठीक है। अब देखो डिस्कैलकुलिया के कुछ कारण भी होते हैं, ठीक है। देखो डिस्कैलकुलिया के जो कारण होते हैं ना, इसका कारण मेरे भाई मस्तिष्क में उपस्थित कॉर्टेक्स की कार्य विरूपता को माना जाता है। कभी-कभी तार्किक चिंतन के अभाव के कारण डिस्कैलकुलिया मेरे भाई उत्पन्न होता है। यहाँ पे डिस्कैलकुलिया रहेगा, डिस्कैलकुलिया उत्पन्न हो जाता है, ठीक है। कहते हैं तार्किक चिंतन का अगर बच्चों को शुरू से, इसीलिए कहते हैं ना मानसिक विकास पर ध्यान दो बच्चों को शुरू से, ताकि मेरे भाई शैशवावस्था से ही, ताकि उनको डिस्कैलकुलिया के जो लक्षण है वो शुरू से ही समाप्त हो जाए, ठीक है। चलो इसके उपचार को देखो, सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है, इसका हमको इसको दूर कैसे कर सकते हैं, तो देखो प्रमुख तो ये है कि जीवन की वास्तविक परिस्थितियों से संबंधित उदाहरण प्रस्तुत करना, गणितीय तथ्यों को याद करने के लिए मेरे भाई अतिरिक्त समय प्रदान करना, ठीक है, कंप्यूटर गेम्स का प्रयोग करना। तो इससे क्या होगा, आप तार्किक चिंतन कर पाओगे ना। गणित को सरल करना, यह बताना कि यह एक कौशल है जिसे अर्जित किया सक किया जा सकता है। बच्चों को एक हौवा मत बनाओ शुरू में कि गणित बहुत स्ट्रांग है, गणित को आप नहीं सीख सकते। उनको बताओ कि गणित भी बाकी बाकी सब्जेक्ट की तरह एक कौशल है, इसे भी हम सीख सकते हैं, ठीक है। चलो उसके बाद डिस्फेसिया क्या होता है इसे भी देखो। देखो ग्रीस भाषा के दो शब्द डिस और फासिया के शब्दों से ये मिलके बना, जिसका सामान्य अर्थ होता है अक्षमता एवं वाक से मिलकर ये बने, ठीक है। चलो डिस्फेसिया शब्द का अर्थ होता है वाक्य अक्षमता, यानी हम मेरे भाई बोलने में जिस क्षमता का मेरे भाई हमें प्रयोग करना चाहिए वो हम नहीं कर पाते, तो क्या होता है, डिस्फेसिया होता है, ठीक है। चलो यह एक भाषा एवं वाक्य संबंधी विकृत है जिससे ग्रसित बच्चों के विकार अभिव्यक्त व्याख्यान के समय में कठिनाई महसूस करते हैं, ठीक है। इस क्षमता के लिए मुख्य रूप से मस्तिष्क की क्षति या ब्रेन डैमेज को उत्तरदायी माना जाता है डिस्फेसिया से, ठीक है। चलो उम्मीद करते हैं ये भी समझे होंगे। अब थोड़ा सा इसे समझ लो, डिस्प्रेक्सिया इसको मैंने बताया, ये ऊपर के तीनों को मिला के ये बनता है, कभी-कभी इसको इंडिविजुअली भी पूछ लिया जाता है, ठीक है। देखो यह मुख्य रूप से चित्रांकन संबंधी क्षमता की ओर संकेत करता है, ठीक है। इससे ग्रसित बच्चे लिखने एवं चित्र बनाने में कठिनाई का महसूस करते हैं, ठीक है मेरे भाई। देखो अपना हंड्रेड परसेंट दे के आपको समझाने का प्रयास किया, ठीक है, ताकि आप तीनों चारों पॉइंट को समझ जाओ जो ये विकार हैं, ठीक है। एक बार मैं फिर बता रहा हूँ कि जो डिजीज़ है ना, जो ये विकार है, ये कोई डिजीज़ नहीं है, ठीक है। ये जो डिजीज़ नहीं है, ये एक प्रकार के मेरे भाई डिसऑर्डर है, ठीक है, एक एक प्रकार के विकार है, ठीक है। फर्स्ट है डिसलेक्सिया, सेकंड है डिसग्राफिया, उसके बाद थर्ड है डिस्कैलकुलिया, उसके बाद फोर्थ है डिस्फेसिया और मेरे भाई फिफ्थ है डिस्प्रैक्सिया, ठीक है। जो डिस्प्रैक्सिया है लेखन एवं चित्रांकन संबंधी विकार, ये फर्स्ट के तीनों पॉइंट में मिलता है, यानी कि देखो डिस्कैलकुलिया, डिस्ग्राफिया और मेरे भाई डिसलेक्सिया। उम्मीद करते हैं अधिगम विकार को आप समझे होंगे अच्छे से। चलिए ठीक है, और हाँ इसका पीडीएफ आप लोग जाके telegram channel पर ले लेना। छोटी सी टॉपिक थी तो बच्चे काफ़ी लगातार कह रहे थे कि सर थोड़ा सा डिस, डिस की डिस्कैलकुलिया को, डिस्ग्राफिया को कवर कराओ सर, तो उम्मीद करते हैं आपको सारा पॉइंट समझ में आएगा, ठीक है। इसका पीडीएफ आप टेलीग्राम पे जाके मेरे भाई ले सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में सारी लिंक है, ठीक है। चलो अपना ख्याल रखो और हाँ अच्छे से आप लोग पढ़ाई करते रहिए, ठीक है। चलिए।